फिर से लेट और हैं जल्दी करें असलाम लेकूम अभी जनाब टाइम हो गया है छे बजगे हैं और आज की वीडियो पी जनाब इतनी जल्दी में शूट किया है कि मुझे बिल्कु स्टार्ट लेना इसका टाइम नी मिला लेकिन अल्ला का शुकर है कल से ना तजर्बा हासल हो गया था टाइम आज अच्छे से सेट हो गया जितने वर्कर्स हैं आलमदलिल्ला हमारे घर में उनकी इफ्तार है वैसे तो डेली उनको जा रही होती है लेकिन मैंने का आप लोगों के साथ या शूट कर लेती हूँ कि उनको मैं तारी कैसे देती हूँ अभी जना पकोड़े और रोल फ्राय हो रहे हैं अच्छा बिर्यानी भी बनाई है साथ में तो बिर्यानी की सबसे पहले आप लोगों को दे रही हूँ ना घर में जो चीज़े हैं उनसे बनेगी वाइट ओर इंज यालो ये देखे को पता चलेगा इंग्रीडियंट्स मैंने यहां पे सारे रख लिये थे आप लोग जहां से देख सकते हैं स्क्रीन शॉट ले ले आप लोगों को याद रेंगे अच्छा उपर सब से ना टोमेटो फोर टोमेटो और फाइव से सिक्स ग्रीन चिली उनको चॉप का लिया मैंने क्यों लिया वो भी बताऊंगी होल चिकन है ठीक है मीडियम साइस का अच्छा यह चार मसाले हैं कुटी लाल में जीरा खुशिक धनिया और नमक बाकी सारे वन वन टी स्पून है खुशिक धनिया थोड़ा सा ज्यादा है डेट चमच है और लेट साइड के ओपर यह कुटा हुआ लेसन अद्रक है सबसे पहले और फिर थोड़ा सा अद्रक मैंने थोड़ा सा ज्यादा लेती हूं क्योंकि पता है राइस थोड़े से बादी होते हैं तो उससे यह मसला भी आपका हाल हो जाएगा चौप करके टोमैटो डालने जागर चाहे तो आप दई भी ल सालती हूं बाद मैं आप लोगों को बताती हूं क् Alan बना चाहे जो साथी मैं website पकोड़ों का पी समान बनारी थी और थी इप E इतनी देर मेरे जो हैं गोल्डन हो गे थे प्यास इतने गोल्डन करने इस से ज्यादा नहीं इसमें चिकन डाल देना है अम मैं एक हाल से जनाब शूट कर रही थी कोई कैम मॉबाइल पकड़ने वाला नहीं था तो हमेशा थोड़ सा पानी डालिया करें इस तरह ना चिकन चिपक जाए और अध्रग भी मैंने साथ ही डाल दिया था अच्छा इसको हलका सा मैंने फ्राइ किया देख लें आप लोग कैसे मैंने फ्राइ किया अब इतना ज्यादा भी नहीं क्यूंकि चिकन और राड़ी काफी फ्राइ हो गया था बहुत गोल्डन भी नहीं लेकिन मत अच्छी चोटे कुकिंग करनी होती थि कोकिंग मैंने सुफाई भी मैंने करनी होती थी तो मुझे ये असान लगता था था एफ पेकड़ जब गिरन आड़ तेस्ट अच्छा भी होगा तो वहां पे मैं ग्रीन चिली ज्यादा रखती हूं अच्छा एक कप मैं उसको हलका सा पहले मसाले को भूना हाफ से जादा कप मैंने पानी का डाला यह मैंसास सालन आपको दिखा रही थी कि वह भी बॉइल हो रहा था अब जहना उसको डालने के जब वह अच्छी तरह पानी बॉइल हुआ ना फिर बाकी का मैंने पेस्ट डाला है यहां पे देखें चिकन भी थोड़ा थोड़ा गरल गया है अच्छा मैं इसलिए डालती हूं क्योंकि इस पैकेट में ब्रियानी की खुश्बू होती है अगर मैं पहले डाल के वह भून फुल चिकन था और अब उसी साब से मैंने कम असकम फूर से फाइफ स्पून जो थी ना वह साल्ट की डाले थी चिकन में साथ हलकाल का भून भी रही थी और साथ में उसको देख रही थी क्योंकि मुझे बिर्यानी का या उसका मसाला जो हलका सा नीचे लाग जाना टेस्ट मैंने कहीं से नहीं देकी साथ अब देख ले मेरा जो कनका मसाला रही है और आएड़ ना मैंने सबसे पहले राइस के ओपर डाल लिया अब जे ना मेरी मैं बिल्कुल तहे नहीं लगाती मैं हमेशा पहले दिन से ना ऐसी करती हूं अब यह देखने साथ पॉर्ट के अंदर अच्छा इससे मेरे राइस नीचे पॉट पे लगते भी नहीं है और उनका इतना खुबसूरे टेस्ट मसाला क्योंकि में यह जो मसाला है ना उसी का टेस्ट होना आपकी ब्रियानी में अब वो अगर आदा नीचे लग जाएगा तो बिलकुल आपकी ब्रियानी में वो मज़ किया हुआ होता है तो टू लेमन पहले के पड़े थे बस वही उपर से मैंने डाल लिये और उसके बाद जनाब यह ब्रियानी कलर जो है फूट कलर ओरिंज कलर का मैं वाटर में नीचे करती क्योंकि नो उससे सारा कलर एक ही हो जाता है तो मैं हमेशा जो मतलब बिलकुल पा पानी डाल दी और मैंने दाम पर राख दिया इस तरह आपकी कभी बियानी नहीं लगेगी और पूरे 10-15 मिनट के लिए अब मैंने दाम लगाना है अब दाम किसको नहीं लगाना था ठीक है नपकिन में लपेट के उपर से कवर करती है और मेरे पास एक ही है यह जो है चोट देखने के बाद जना मैंने बाएर आखर फ्रूट चार्ट जो थी वो मुकमल की क्योंके कल पता है इफ्तार में बहुत देर हो गए थी तो मुझे फाइफ पीपल थे जिनको उपर इफ्तारी देनी थी अच्छा उसमें त्री जो है वो मुस्लिम हैं वो इफ्तारी करते हैं लेकिन टू जो हैं वो जो वर्कर्स मतलब पैकिंग या अलहमदोलिल्ला नला का शुकर है मेरे हिस्बंड का काम जो है वो बहुत अच्छा चल रहा है तो टू वर्कर्स जो है उनकी वो क्रिस्टिन है तो उनका खाना दुपैर को वो खाते हैं लेकिन मैंने एक-एक जाने में यलो कलर भी हो, वाइट कलर के भी राइस हों, और ओरंज कलर के भी टाइम होगा जब आप ड्राय, कलर उसके उपर स्पुनिकल करेंगे, और जिस तरह मैंने का था, और देखे मैं क्यूंक् програм अपर एकशला बिल्खत्ता कुरें लगने का नीचे से लगने पाकिस्तान में अब सैटल हो गए हैं और जो काम करते हैं उनके साथ 5-6 वरकर्स हैं एक दो दो क्रिस्टन हैं उनका दिन का खाना जो है वो उनको दिया जाता है और मैं डेली उनका खाना पना के भेशती हूँ अच्छा इसके अलावा साथ इफ्तार जाहरा 3-4 मुस्लिम है औ एक बात आप लोगों को बताओं कि जम मैं चोटी थी ना तो मारे अबू बहुत ज़्यादा अफ्तारिया करवाया करते थे मैं बेन वाईयों में सबसे बड़ी थी तो मुझे बहुत ज्यादा काम करने होते थे और मुझे बहुत घुसा आता था कि अबगी रोज किसी ना क को भी बेबान नहीं होते हैं वहां लात आला की जात पाक कितनी रहमते होती हैं मैं कहते हूं अलहम्दलिल्ला खुदा की जात पाक ने इतना दिया है कि बस अब मेरी आंके बार आई हैं बस आला की जात पाक कि मारे गुनाहों को माफ करते मैं अब जिसको भी कहते हूं ना क कॉमेट कर दीजेगा साथ ही उनको क्योंकि आज चाहे देनी थी तो साथ ही हमारी भी चाहे बान गए थी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजेगा मैं मिलूगी आप सुलोगों से अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्ला आफिस